Hello my dear students, welcome to Abhipsa education for excellence. तो बच्चों कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग सब बढ़िया होंगे और आप लोगों की पढ़ाई भी बहुत बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। तो बच्चों जैसे कि आप लोगों को याद है कि हमारा जो अध्याय एक बहुपद पॉलिनोमियल्स का जो सफ़र था वो बहुत बेहतरीन गया है। हमने हर वो चीज़ें जो कहीं ना कहीं हमने मिस कर दिए थे, सीखे नहीं थे, हमने हर वो टॉपिक, हर वो क्वेश्चन किया है जो परीक्षा में पूछे ही जाते हैं। बच्चों आज हम एक नए उत्साह, एक नए उमंग के साथ एक नया अध्याय स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है दो चरों का रैखिक समीकरण। तो देखिए बच्चों, जो हमारा दो चरों का रैखिक समीकरण है वो बहुपद से ही मिलता जुलता है, इसलिए मैंने क्या किया है, आपको पहले बहुपद पढ़ाया है, बहुपद के बाद हमने दो चरों का रैखिक समीकरण स्टार्ट करने वाले हैं। ये दोनों एक दूसरे से कोरिलेटेड है, तो हम हर चीज़ों को कोरिलेटेड करते हुए पढ़ेंगे, सब चीज़ों को जोड़ते हुए पढ़ेंगे, कोई भी चीज़ें अलग नहीं है, सब चीज़ें एक दूसरे से जुड़ी हुई है। तो देखिए बच्चों, आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं, आज जो हमारा टॉपिक स्टार्ट होने वाला है, आज जो हमारा अध्याय स्टार्ट होने वाला है वो है दो चरों का रैखिक समीकरण। इसमें हम हर वो चीज़ को पढ़ेंगे जो क्लास नाइन से स्टार्ट होता है। हम किसी भी चीज़ को छोड़ेंगे नहीं और हर वो प्रश्न को करेंगे जो आपके परीक्षा में पूछे ही जाते हैं। तो आइए बच्चों, आज हम ये देख लेते हैं कि हमें अध्याय दो, दो चरों के रैखिक समीकरण के अंतर्गत कौन-कौन के से टॉपिक्स पढ़ने हैं। तो देखिए बच्चों, हमारा अध्याय दो है दो चरों का रैखिक समीकरण, जिसे हम अंग्रेजी में बोलते हैं linear equation in two variables. मैं आपको बता दूं बच्चों, दो चरों का जो रैखिक समीकरण है आप कक्षा दसवीं में पढ़े हैं, लेकिन आपने कक्षा नौवीं में ये पढ़ा है एक चर वाले रैखिक समीकरण को। लेकिन मैं आपको वहीं से क्लास नाइन से पुनः यहाँ पर बताऊंगा। हम शुरुआत करेंगे एक चर वाले रैखिक समीकरण का और उसको खत्म करेंगे दो चर वाले रैखिक समीकरण से। ठीक है बच्चों, तो पहले तो हम ये देख लेते हैं हमें दो चरों रैखिक समीकरण के अंतर्गत कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं। तो देखिए बच्चों, <clears throat> पहले हम पढ़ेंगे रैखिक समीकरण के बारे में कि रैखिक समीकरण किसे कहते हैं। क्या जानेंगे हम, रैखिक समीकरण किसे कहते हैं, रैखिक किसे कहते हैं, रेखा किसे कहते हैं, समीकरण किसे कहते हैं, ये सारी बातें मैं आप लोगों को इस अध्याय में बताने वाला हूं। फिर हम पढ़ेंगे रैखिक समीकरण के प्रकार के बारे में। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं बच्चों, रैखिक समीकरण के प्रकार के बारे में हम दो प्रकार पढ़ेंगे। पहला जो हमारा प्रकार होगा एक चर वाले रैखिक समीकरण, ये जो हमारा क्लास नाइन्थ में है। फिर हम पढ़ेंगे दो चरों वाले रैखिक समीकरण के बारे में। ठीक है बच्चों, फिर अगला ये हमने दोनों पढ़ लिया, एक चर वाले रैखिक समीकरण और दूसरा दो चरों वाले रैखिक समीकरण को पहले हम पढ़ने वाले हैं। इसके जस्ट बाद हम पढ़ेंगे समीकरण बनाना। समीकरण बनाना में हमें क्या किया जाएगा, कोई कथन दिया जाएगा। क्या दिया जाएगा, कोई कथन दिया जाएगा, उस कथन से हम एक सूटेबल, एक उपयुक्त समीकरण बनाना सीखने वाले हैं। ये समीकरण बनाना आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में एक अंक लिए हर साल पूछे जाते हैं, इसको हम अच्छे से करने वाले हैं। ठीक है बच्चों, फिर अगला हम पढ़ेंगे युगपत समीकरण के बारे में कि युगपत समीकरण किसे कहते हैं, क्या होते हैं युगपत समीकरण, ये मैं आपको हर चीज़ यहाँ पर बताने वाला हूँ। फिर यहाँ पर हम पढ़ेंगे युगपत समीकरण के हल। हमने युगपत समीकरण तो पहले पढ़ लिया, अब उस युगपत समीकरण को हम किस प्रकार से हल करते हैं, कैसे हम उसका आंसर ज्ञात करते हैं, ये सभी बातों पर हम बात करने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर युगपत समीकरण के हल जब हम ज्ञात करना सीखेंगे तब वहां पर मैं आपको दो विधियां बताऊंगा। कितनी विधियां? दो विधियां। जो हमारी पहली विधि होगी वो होगी आलेखी विधि या फिर ग्राफी मेथड। क्या होगा? ग्राफी मेथड। ग्राफ विधि की सहायता से हम किसी चर एक्स और वाई का मान ज्ञात करना बहुत अच्छे से सीखने वाले हैं। ठीक है बच्चों, तो ग्राफी विधि में भी मैं आपको बता दूं, यहीं पर ग्राफी विधि जब हम पढ़ेंगे तो वहां पर हम तीन कंडीशन के बारे में बात करेंगे। वो कौन-कौन सी कंडीशन है, जब मैं अध्याय स्टार्ट करूंगा उस टाइम आप लोगों को बहुत विस्तार से समझाने वाला हूं। ठीक है, ये तो बात हो गई आलेखी विधि की। आलेखी विधि के बाद हम पढ़ने वाले हैं बीजी विधियां। क्या? बीजी विधियां। बीजी विधि की सहायता से किसी समीकरण को हल करना हम सीखने वाले हैं। अब ये बीजी विधियां में भी दो प्रकार के हैं। पहला जो हमारा प्रकार होगा वो होगा प्रतिस्थापन विधि और दूसरा जो हमारा प्रकार होगा वो होगा विलोपन विधि। प्रतिस्थापन विधि में हम क्या करते हैं, विलोपन विधि में हम क्या करते हैं, ये सारी बातें हम जब चालू करेंगे, अध्याय स्टार्ट करेंगे तब देखने वाले हैं। ठीक है बच्चों, ये तो बात हो गई युगपत समीकरण को हल करने की। फिर हम पढ़ने वाले हैं, इसके बाद हम पढ़ने वाले हैं समीकरण निकाय के हलों के प्रकार के बारे में ज्ञात करना कि वो समीकरण किस प्रकार का हल है, वो समीकरण किस प्रकार का हमें आंसर देता है, इन सभी बातों पर हम बात करेंगे। फिर अगला हम बात करेंगे चर, चरों के अज्ञात गुणांक का मान पता करना। किसी भी समीकरण में हमें आ, कोई अज्ञात गुणांक दे दिया जाएगा, उस अज्ञात गुणांक का मान हम कैसे ज्ञात करते हैं, किस प्रकार से उसको हल करते हैं, इन सभी बातों पर हम बात करेंगे। फिर अंतिम में हम पढ़ेंगे समीकरण से कथन बनाना। तो बच्चों यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर था समीकरण बनाना, कथन से समीकरण बनाना, कथन से समीकरण बनाना, लेकिन सबसे लास्ट टॉपिक में हम पढ़ने वाले हैं समीकरण से कथन बनाना। ये समीकरण से कथन बनाना या फिर कथन से समीकरण बनाना, ये आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के रूप में एक नंबर के लिए। तो हम किसी भी टॉपिक्स को छोड़ेंगे नहीं, हर वो टॉपिक्स को लेंगे जो आपके परीक्षा में अंक लिए, अच्छे से अच्छे अंक लिए पूछे जाते हैं। तो बच्चों हम अगली वीडियो में अपना अध्याय दो को स्टार्ट करेंगे। अभी हमने बस ये जाना कि हमें अध्याय दो, दो चरों के रैखिक समीकरण के अंतर्गत कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं। तो बच्चों अब बस प्रैक्टिस करते रहिए और सवालों को पढ़ते रहिए, बस अब बाकी चीज़ें मुझ पर छोड़ दीजिए, मैं आपकी सारी चीज़ों का तैयारी कराने वाला हूँ। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।